डियर स्टूडेंट्स, आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है स्टडी स्किल्स। आपको अपना सिलेबस याद होगा, सिलेबस में जो फ्रेज यूज हुआ है वो है study skills including using thesaurus, dictionary and encyclopedia. Error आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, मेरे ख्याल से वो कहना चाहते हैं study skills using thesaurus, dictionary और इंसाइक्लोपीडिया, इंक्लूडिंग मुझे लग रहा है सुपरफ्लुअस है। इससे जो आ, वैसे तो एज पर सिलेबस एग्जाम में सिर्फ ये पूछा जाना चाहिए कि थिसॉरस, डिक्शनरी और इंसाइक्लोपीडिया कैसे यूज़ करते हैं और उससे स्टडी स्किल्स कैसे इम्प्रूव होती हैं। आ, लेकिन क्वेश्चंस पिछले कुछ सालों में अलग-अलग तरीके से आए हैं, आ, तो हो सकता है आपसे स्टडी स्किल्स पे अलग से क्वेश्चंस पूछे जाएं, शॉर्ट और लॉन्ग दोनों। तो शॉर्ट तो आप आराम से लिख लेंगे, अभी मैं आपको तीन चार स्लाइड में इसको समराइज करूंगा। और उन तीन चार स्लाइड्स में इतने सारे कीवर्ड्स मैं आपको आपसे डिस्कस करूंगा कि यदि आप उसको थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन कर देते हैं तो आपका जो 16 नंबर का भी यदि क्वेश्चन आ जाता है कि स्टडी स्किल्स क्या है, उसको कैसे डेवलप करते हैं, तो आप उसको लिख सकते हैं। कुछ स्टडी स्किल्स मैंने क्लास में आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। तो मुझे लगता है कि ये जो पूरा टॉपिक है वो हम शायद दो वीडियो में कवर कर पाएंगे। एक में स्टडी स्किल्स का कॉन्सेप्ट कितने टाइप के होते हैं और थोड़े-थोड़े टिप्स की उसको हम कैसे इम्प्रूव करेंगे, और दूसरा जो होगा उसमें थिसॉरस, डिक्शनरी और इंसाइक्लोपीडिया। थिसॉरस जिसको हम हिंदी में समांतर कोश कहते हैं, डिक्शनरी जिसको शब्दकोश कहते हैं और इंसाइक्लोपीडिया जिसको विश्वकोश कहते हैं, इसका कैसे इस्तेमाल होगा ये हम आज करेंगे। शुरू करते हैं स्टडी स्किल्स से। देखिए, study skills, academic skills, study strategies, ये डिफरेंट अप्रोचेज हैं जो लर्निंग के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। आपकी स्टडी स्किल्स बचपन से डायरेक्टली इनडायरेक्टली जाने अनजाने डेवलप होती रहती है और बेसिकली ये टेक्निक्स हैं जो हम सीख सकते हैं। देखो, स्किल का मतलब ही है कौशल, एबिलिटी टू do, और ये लर्नेबल है। स्किल की डेफिनेशन यही है कि वो लर्नेबल है और हम जैसे कुकिंग, ड्राइविंग सीख सकते हैं, उसी तरह से स्टडी करना भी सीख सकते हैं, चाहे हम कोई सी भी विषय के विद्यार्थी हों। स्टडी स्किल्स बेसिकली जो अलग-अलग फील्ड में जो हम स्पेसिफिक स्किल्स इस्तेमाल करते हैं, स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करते हैं, अप्रोचेज इस्तेमाल करते हैं, और उसके लिए हम स्टडी स्किल्स फ्रेज जो है वो यूज़ करते हैं। जैसा कि आपको नाम से स्पष्ट होगा, यह कोई एक कौशल नहीं है, कौशलों का समूह है और ये जो समूह है वो इंटरलॉकिंग है। इंटरलॉकिंग मैंने क्लास में डिस्कस किया है, मैं क्विकली रिवाइज कर रहा हूँ कि इंटरलॉकिंग सेट ऑफ स्किल्स वो होते हैं कि यदि उसमें से एक स्किल वीक है तो बाकी स्किल्स अनयूजेबल हो जाते हैं। मतलब यदि आपकी अटेंशन मैनेजमेंट अच्छी है, रीडिंग स्किल्स अच्छी है, बट यदि एग्जाम में आप एक्सप्रेस नहीं कर पाते तो गड़बड़ है। आप एग्जाम में एक्सप्रेस भी कर लेते हो बट आपको रिकॉल करने की प्रॉब्लम आती है, तो वो बाकी आपके जितने स्किल्स हैं वो अनयूजेबल हो जाते हैं। आ, कई बार इसको इंटेलिजेंस और एबिलिटीज़ के सेंस में भी यूज़ करते हैं, लेकिन ये डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, इसको आपने ध्यान में रखना है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्कूल कॉलेज में सक्सीड होने के लिए और अच्छे मार्क्स लेने के लिए, और पूरी ज़िंदगी में आप वर्किंग लाइफ में भी जो आप सीखते रहते हैं उस प्रक्रिया में भी स्टडी स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं। तो बेसिकली इसको हम सिंपली डिफाइन कर सकते हैं कि एक सेट ऑफ स्किल्स है जिसमें कि हम नई इंफॉर्मेशन को अंदर लेते हैं, दिमाग में बिठाते हैं, उसको ऑर्गेनाइज करते हैं, उसको बना के रखते हैं, और जब उसकी असेसमेंट होती है रिटन या ओरल फॉर्म में तो हम उसका उस इंफॉर्मेशन या नॉलेज या कॉन्सेप्ट को यूज़ कर सकते हैं। तो आप देखें कि ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्किल है। स्टडी स्किल्स होती कौन-कौन सी हैं, अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग बातें कही है। आ, उनको पढ़ करके समझ करके मैंने ये डायग्राम जो है वो डेवलप किया है। स्टडी स्किल्स में बेसिकली सबसे इम्पॉर्टेंट तो ये है कि हम स्टडी के लिए बैठें, जिसको हम अटेंशन मैनेजमेंट स्किल कहते हैं। अटेंशन मैनेजमेंट स्किल आप ध्यान रखें कि हम अपने दिमाग को एक जगह पे क्वालिटी कंसंट्रेशन दे सकते हों, वो जो एबिलिटी है वो अटेंशन मैनेजमेंट की एबिलिटी है। और इसमें बेसिकली दो चीज़ें ध्यान में रखनी है। एक तो ये ध्यान में रखनी है कि जो इंटरनल डिस्ट्रैक्शन हो उस पर कैसे कंट्रोल करें, और जो एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन है उसको कैसे मिनिमाइज करें। एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन को मिनिमाइज करने का जो तरीका है कि आप पढ़ने की जगह और पढ़ने का समय ऐसा रखें जहां एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन मिनिमम हो। इंटरनल डिस्ट्रैक्शन के लिए मैंने आपको क्लास में डिस्कस किया है कि यदि हम कुछ ब्रीदिंग टेक्निक इस्तेमाल करें तो इंटरनल डिस्ट्रैक्शन, खराब मूड है या इस तरह की जो आपकी इमोशनल लेवल पे चीज़ें चल रही है या व्यक्तिगत जीवन में जो चीज़ें चल रही है वो उसको यदि हम कंट्रोल करना सीख लेंगे तो हमारी स्टडीज़ में अटेंशन बेहतर होगा। तो ये तो अटेंशन मैनेजमेंट है। अब जब आप पढ़ने बैठते हैं तो अगला काम ये होता है कि जो डिफरेंट सोर्सेज से आप इनपुट लें, अपने ब्रेन को इनपुट दें। वो इनपुट सुन के होता है, क्लासरूम लेक्चर, यूट्यूब वीडियोस सुन करके, पढ़ करके, जिसके बारे में मैंने क्लास में बहुत डिटेल डिस्कस किया है, तो आज मैं उसको डिस्कस नहीं करूंगा। डिस्कस करके सीखते हैं। मैं हमेशा ये कहता हूं कि लर्निंग ग्रुप्स बनाइए, तीन चार दोस्त मिलके डिस्कस कीजिए। डिस्कशन हमारी बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से।
और राइटिंग में आप देखेंगे मैंने इसको बोल्ड और अंडरलाइन किया हुआ है। राइटिंग कईयों के लिए आउटपुट स्किल है, आप जो पढ़ते हैं वो लिखते हैं, है ना? आ, लेकिन बहुत लोगों को मैं जानता हूँ और स्टडीज बताती हैं कि कई लोगों को इनपुट लेने का तरीका राइटिंग है। They would listen and they would read but unless they write they can't integrate into their cognitive structure. तो राइटिंग बहुत लोगों के लिए इनपुट स्किल्स है। तो आप शुरू में जो चार पॉइंट्स मैं दे रहा हूँ, लिसनिंग, रीडिंग, डिस्कसिंग, राइटिंग, यहाँ पर writing is not as an output skill, यहाँ पर writing is an input skill. Reading मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है, हम दो स्किल्स पे इसमें फोकस करते हैं, स्पीड पे और कॉम्प्रिहेंशन पे। अब आप कॉम्प्रिहेंशन uh, आप देखें कि सिर्फ रीडिंग से ही लिंक नहीं है, आप जो सुनते हैं उसकी भी कॉम्प्रिहेंशन, जो डिस्कस करते हैं उसकी भी कॉम्प्रिहेंशन, और इनपुट डिवाइस के रूप में जो आप लिखते हैं उसकी भी कॉम्प्रिहेंशन। तो अटेंशन मैनेजमेंट के बाद की जो सबसे क्रूशियल स्किल है वो है आप इनपुट लें, मल्टीपल सोर्सेज से इनपुट लें और उस इनपुट को समझें, क्योंकि unless you understand you can't memorise. याद रखने के लिए शॉर्ट टर्म मेमोरी में तो आप रोट लर्निंग में भी कर सकते हैं, बिना समझे आप कोई चीज़ रट सकते हैं, बट वो बहुत कम समय के लिए टिकती है। ब्रेन कोई चीज़ तभी याद रखता है जब उसको वो समझता है और उसको वो इंटरेस्टिंग और यूजफुल लगता है। तो कॉम्प्रिहेंशन हो गई, तो उसके बाद आपने जो भी कॉम्प्रिहेंड किया है उसको नोट के रूप में बनाते हैं आप अपने नोटबुक में। आ, उसके बाद जो आपने नोटबुक में लिखा है उसको आपने याद करना है, जिसको मेमोरी मैनेजमेंट कहते हैं। जैसा मैंने क्लास में आपसे पहले भी जिक्र किया है कि मेमोरी जैसी कोई चीज़ नहीं है, it's basically ability to recall, उसी को हम मेमोरी के रूप में देखते हैं। तो मेमोरी क्या है एंड फॉरगेटिंग क्या है, ये आपके सिलेबस में आगे पेपर सिक्स में बहुत डिटेल उसके बारे में पूरा एक यूनिट है। अभी मैं उसको बहुत डिटेल नहीं करा रहा हूँ, आप सिर्फ इतना ही समझें कि उसके बहुत सारे तरीके हैं चीज़ों को मेमोराइज करने के, वो हम स्टडी स्किल्स में सीखते हैं। फिर जो आपने याद रखा अब उसको प्रेजेंट करना। अब प्रेजेंट आप दो लेवल पे कर सकते हैं, ओरली या रिटन फॉर्म में। जो आपके टिपिकली एग्जाम होते हैं वो रिटन एग्जाम्स हैं, लेकिन यदि आप टीचिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं उसकी असेसमेंट है, या वाइवा है, या ग्रुप डिस्कशन है, या इंटरव्यू है, ये सब आपकी ओरल एग्जामिनेशन है जो आप प्रैक्टिकल एग्जाम में भी देते हो और जो जॉब रिलेटेड एग्जाम है या कई बार एडमिशन रिलेटेड एग्जाम में भी ओरल एग्जाम्स होते हैं। तो ये एक ओवरऑल फ्रेमवर्क है कि जो स्टडी स्किल्स का, जिसमें आपने देखा कि सबसे पहले तो हम पढ़ने के लिए दिमाग को एक जगह टिकाएं, पढ़ने का यहाँ मतलब रीडिंग से नहीं है, स्टडी से है, जो कि लार्जर सेट ऑफ़ स्किल्स है। और यहाँ पर आपने ये भी मैं उसको रिवाइज करूँ कि मैंने ये भी डिस्कस किया था कि स्टडी स्किल्स जो बेसिकली है सेट ऑफ़ स्किल्स है और इंटरलॉकिंग स्किल्स है। क्योंकि आप सुनते हैं ध्यान से, पढ़ते भी हैं ध्यान से, लेकिन आप नोट्स ही नहीं बनाते तो आपको याद रखने में दिक्कत होगी। आप नोट्स बढ़िया बनाते हैं, याद ही नहीं रहता। तो आपके जो पुराने जितने बाकी स्किल्स हैं ना, वो सब अनयूजेबल हो जाते हैं। इसीलिए स्टडी स्किल्स को इंटरलॉकिंग स्किल्स भी कहते हैं। तो ये ब्रॉड स्टडी स्किल्स है। लेकिन दो चीज़ें मैंने इसमें और ऐड की हैं जो टिपिकली आप देखो तो स्टडी स्किल्स नहीं है, लेकिन वो दोनों स्टडी स्किल्स के लिए बहुत क्रूशियल हैं। जैसे उसमें पहला है टाइम मैनेजमेंट। अब इतने सारे काम करने हैं आपको, अलग-अलग सब्जेक्ट्स हैं, अलग-अलग चीज़ों की तैयारी कर रहे हैं आप। उनसे जुड़ी हुई चीज़ें सुनना, पढ़ना, डिस्कस करना, लिखना, समझना, नोट बनाना, याद रखना, प्रेजेंट करके प्रैक्टिस करना, ये सारी चीज़ों के लिए आपको टाइम मैनेजमेंट, जिसको शेड्यूलिंग स्किल्स भी कहते हैं, तो शेड्यूलिंग आप डाल लें तो स्टडी स्किल्स में वो भी कवर हो जाता है। But time management life skill है जो स्टडी के अलावा भी हर क्षेत्र में आपको काम आती है। तो आप चाहें तो मैनेजिंग टाइम के बदले शेड्यूलिंग स्किल्स को भी स्टडी स्किल्स के रूप में देख सकते हैं। और उसका तीन जो सबसे इंपॉर्टेंट तरीका है कि आप long term, short term, medium term goal बनाएँ, डेली प्लान करें, अपना दिन जो है वो प्लान करें, best use of best time करें। जब आप सबसे अधिक फ्रेश होते हैं तो समझने वाले काम करें, और जब दिमाग आपका फ्रेश नहीं होता है तो प्रैक्टिस वाले काम करें। तो best use of best time and best use of committed time. Best use of committed time क्या है आपको पता है कि आप जैसे अभी मैं कोविड की वैक्सीन लेने गया तो मुझे पता था कि मुझे 9 से 11 का स्लॉट मिला है, तो मेरा नंबर कभी भी आ सकता है। तो मैं पौने नौ पहुँच गया और मेरा नंबर एक्चुअली साढ़े दस आया। तो ये जो बीच का टाइम था उसको मैंने यूज़ करना है, है ना। तो best use of committed time जो आपको लगता ही लगता है, ट्रैवल में लगता है, आप कहीं बैठे हुए हैं आपको पता है कि ये वेटिंग टाइम इतना लगता ही लगता है। तो best use of best time, best use of committed time, plan your day, ये दो तीन चीज़ें करने से हमारी शेड्यूलिंग जो है वो प्रॉपर हो जाती है। डिफरेंट चीज़ें पढ़ रहे हैं आप, उसके लिए शेड्यूलिंग के लिए सिंपल रूल ये है कि आपके पास कितना टाइम है और कितनी चीज़ें पढ़नी है। जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आपका वीक है तो ज़्यादा टाइम दीजिए। आपका ऑलरेडी स्ट्रांग है और उसके लिए बहुत अधिक टाइम की ज़रूरत नहीं है तो कम टाइम दीजिए। बहुत स्टूडेंट गलती क्या करते हैं कि वो सब्जेक्ट आप चार चीज़ों के पढ़ रहे हैं यदि आप, तो चारों के लिए बराबर टाइम देते थे तो गड़बड़ हो जाती है। तो आप क्योंकि आपके पास टाइम लिमिटेड है तो जो आपके लिए महत्वपूर्ण है उस पर ज़्यादा समय लगाइए, जो उतना महत्वपूर्ण नहीं है या जो आपका ऑलरेडी स्ट्रांग है, क्लास में कवर हो जाता है या फ्रेंड से डिस्कस करके कवर हो जाता है, उसके लिए सेल्फ स्टडी के लिए बहुत अधिक समय लगाने की ज़रूरत नहीं। एक स्किल और है, इतनी सारी चीज़ें जब आप करते हैं तो आप फिर आपकी लाइफ में स्ट्रेस हो जाता है।
तो स्ट्रेस मैनेज करना, हालाँकि स्ट्रेस मैनेज करने का एक तरीका ही यही है कि आप स्टडी स्किल्स यूज़ करें। यदि आप स्टडी स्किल्स यूज़ करते हैं तो स्ट्रेस घट जाता है। टाइम प्रॉपरली मैनेज करते हैं तो स्ट्रेस घट जाता है। तो स्ट्रेस को भी कंट्रोल करना, मैनेज करना, वो भी एक इंपॉर्टेंट स्टडी स्किल्स है अकॉर्डिंग टू मी। हालाँकि जैसा आपको मैंने पहले कहा, टाइम मैनेजमेंट, स्ट्रेस मैनेजमेंट, ये लाइफ स्किल्स है, इसीलिए मैंने आपको इस ओवरऑल चार्ट में इसको मेंशन नहीं किया है। तो मेरे ख्याल से इतनी जो डिस्कशन मैंने की है इसके बेस पे यदि स्टडी स्किल्स पे दो मार्क्स का क्वेश्चन आता है तभी भी I assume कि आप सक्सेसफुली अटेम्प्ट कर लेंगे, और यदि इस पे 16 मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो स्टडी स्किल्स क्या है, क्यों महत्वपूर्ण है और उसके कौन-कौन से टाइप होते हैं और उसको कैसे डेवलप करना है। I hope ये जो कीवर्ड्स मैंने आपसे दो स्लाइड्स में, तीन स्लाइड्स में डिस्कस किए हैं, उसके बेस पे आप दो मार्क्स वाले और 16 मार्क्स वाले दोनों क्वेश्चन को सक्सेसफुली अटेम्प्ट कर लेंगे। आने वाले दिनों में हम ऑफलाइन यदि जुड़ते हैं तो इनमें से आप कोई स्किल सीखना चाहते हैं तो हम आपके लिए अलग से उस पर वर्कशॉप कर सकते हैं। और यदि कोविड लंबा चलता है, ऑनलाइन मोड में यदि करना पड़ा और आप सबकी इच्छा हुई तो आप मुझे जब हम off face to face doubt clarification session में मिलेंगे, आप पॉइंट आउट कर सकते हैं कि आपको इनमें से फलाने स्किल पे इनपुट चाहिए ताकि आप वो स्किल स्किल डेवलप कर सकें। रीडिंग स्किल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आप एग्जाम में इनको फोकस कर सकते हैं, ये भी कोर स्टडी स्किल्स हैं, क्योंकि कई बार चूँकि आपका पूरा यूनिट आप देखो रीडिंग पे फोकस है, तो कई बार स्टडी स्किल्स को जो एग्जामिनर है वो रीडिंग स्किल्स के रूप में देखता है। तो रीडिंग स्किल्स में मैंने आपको ऑलरेडी ये पीवी फॉर्मूला डिस्कस किया है, क्लास में बहुत डिटेल डिस्कस किया है, हमने प्रैक्टिस की है, review, question, read, summarise, test, use, visualise. तो ये आपके पास सात एडिशनल कीवर्ड्स हैं जिसको आप यूज करके आप अपने आंसर को और कॉम्प्रिहेंसिव बना सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डिक्शनरी, इंसाइक्लोपीडिया और थिसॉरस।